हेलो ट्रेडर्स, जैसा कि कल के वीडियो में हमने वन मिनट चार्ट में देखा था कि 100 परसेंट प्रोजेक्शन जो है वन मिनट चार्ट में एक वेव फाइव का 10541 आ रहा था और उस लेवल के आसपास से हम डिक्लाइन एक्सपेक्ट कर रहे थे, जो कि आज हमें देखने को मिला। अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिए। वन मिनट चार्ट में जिस तरह से हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उसी तरह से आज मॉर्निंग में हमें मूवमेंट देखने को मिला। अगर आप फिबोनाची रेशियो के हिसाब से रिट्रेसमेंट और प्रोजेक्शन निकाले तो उसी के हिसाब से आज वेव फाइव वन मिनट चार्ट में पूरा हुआ और वहाँ से हमें डिक्लाइन देखने को मिला। तो आज के वीडियो की शुरुआत अगर हम 15 मिनट चार्ट से करें तो फिर से यहाँ से अगर हम देखें तो ए और वन, बी और टू कंप्लीट हो चुके हैं और यहाँ पे वन टू थ्री फोर और फाइव, यहाँ पे जो है जो मिनिमम प्रोजेक्शन था one zero five thirty two thirty eight percent वो ऑलरेडी अचीव हो चुका है और वहाँ से जो है nifty डिक्लाइन दे चुका है ये रेजिस्टेंस सॉरी रिट्रेसमेंट रेंज में जो कि हमने निकाला है। यहाँ से जो सी और थ्री स्टार्ट हुआ है वहाँ से जो ये रिट्रेसमेंट है वो यहाँ पे 38 परसेंट आ रहा है 10238। तो जब तक इसके ऊपर है nifty 10238 के ऊपर तब तक हम nifty को पॉजिटिव मान सकते हैं। अगर 10238 के नीचे अगर nifty ट्रेड करता है तो ही हम nifty को नेगेटिव मान सकते हैं। अदरवाइज इस रेंज में ये वेव फोर पूरा होने के बाद फिर से nifty ऊपर की तरफ जा सकता है। लेकिन अगर इसको ब्रेक करके नीचे की तरफ सस्टेन करता है 10238 के नीचे तो यहाँ पे हम nifty को नेगेटिव मान सकते हैं। तो ये जो डिक्लाइन है 10553 से, उसको अगर हम 5 मिनट चार्ट में देखें तो यहाँ से अगर डिक्लाइन देखें तो वन टू थ्री फोर और वेव फाइव जो है यहाँ पे 61 परसेंट से ज़्यादा प्रोजेक्ट हुआ है, तो यहाँ पे वेव फाइव जो है वो एक्सटेंडेड है और मैक्सिमम वेव फाइव का प्रोजेक्शन जो आ रहा है 10259। तो ये जो डिक्लाइन है पूरा इम्पल्सिव डिक्लाइन है, तो पॉसिबिलिटी हो सकती है कि यहाँ से जो है जो वेव फाइव हम मान रहे हैं 10278 से ये जो वेव फाइव हम मान रहे हैं, शायद हो सकता है ये एक इरेगुलर करेक्शन हो यहाँ से ए बी और ये इरेगुलर करेक्शन सी। तो यहाँ पे वेव फाइव पूरा होने के बाद फिर से nifty ऊपर की तरफ जा सकता है। लेकिन अगर ये जो डिक्लाइन जो है इंपल्सिव डिक्लाइन ये ए और वन है तो यहाँ पे इस रेंज में बी और टू जो है कंसोलिडेशन हमें इस रेंज में देखने को मिल सकता है। अगर नीचे की बात करें तो मैक्सिमम लेवल जो है 10259 के नीचे इमीडिएटली नहीं जाना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे इम्पल्सिव पैटर्न अगर हम देखें तो वेव फाइव की 100% प्रोजेक्शन रेंज यहाँ पे आ रही है। अगर ये काउंटिंग सही है तो 10259 के नीचे नीचे कल nifty नहीं जाना चाहिए और वहाँ से यहाँ से यहाँ से प्रेजेंट लेवल से या तो फिर इस लेवल के आजू बाजू से हमें एक बाउंस इस रेंज में देखने को मिल सकता है। अभी देखने वाली बात ये होगी कि ये जो बाउंस होगा वो इम्पल्सिव होगा और इसके ऊपर जाने वाला है या तो फिर ये करेक्टिव बाउंस होगा। दोनों ही कंडीशन में इस रेंज में जो है nifty आ सकता है। अगर ये एक इरेगुलर करेक्शन है तो शार्प बाउंस देखने को मिल सकता है और इम्पल्सिव, और उसके बाद फिर करेक्शन के बाद फिर से nifty ऊपर जा सकता है। और दूसरी चीज़ अगर हम देखें तो यहाँ पे वेव फाइव एक्सटेंडेड भी है, तो एक्सटेंडेड वेव फाइव जो है तेज़ी के साथ रिट्रेस होता है, ये भी एक पॉसिबिलिटी है। तो यहाँ पे कंक्लूजन कल के लिए ये हो सकता है कि nifty जो है ये एक इम्पल्सिव डिक्लाइन हमें लग रहा है और वेव फाइव की मैक्सिमम प्रोजेक्शन जो है 10259 आ, आ रही है, तो 10259 के नीचे nifty नहीं जाना चाहिए। और शायद हमारा जो ये डिक्लाइन का जो वेव काउंटिंग है वो गलत है और nifty जो है 10259 के नीचे जाता है तो फिर हमें 15 मिनट चार्ट पर डिपेंडेंट होना होगा। यहाँ पे 10238 पे 38% रिट्रेसमेंट है, उसके नीचे अगर ट्रेड करता है तो ही हम nifty को नेगेटिव मानेंगे। और अगर Bank Nifty की बात करें तो यहाँ पे 15 मिनट चार्ट में, यहाँ पे मैं और डीप में नहीं जाऊंगा। इस 15 मिनट चार्ट में अगर हम रिट्रेसमेंट रेंज देखें Bank Nifty में तो 38% आ रहा है 21295 पे और nifty ने लो बनाया है 21340 का। तो यहाँ पे सेम वे अगर 21259 के नीचे अगर ट्रेड करता है तो ही हम Bank Nifty को नेगेटिव मान सकते हैं। और अगर इमीडिएट रेजिस्टेंस रेंज की बात करें तो 21565 से लेके 21705 ये जो है इमीडिएट रेजिस्टेंस रेंज है। और अगर 21705 के ऊपर ट्रेड करता है तो यहाँ पे nifty, Bank Nifty जो है पॉजिटिव हो सकता है। तो ओवरऑल रेंज अगर हम देखें तो यहाँ पे टू, 21705 के ऊपर पॉजिटिव और 21295 के नीचे Bank Nifty को हम नेगेटिव मान सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।